नमस्ते दोस्तों, प्रिय मित्र, नारी किस प्रकार इतना संवाद कर लेती है? नारी क्यों अपने पेट में किसी बात को रख नहीं पाती? और जहां लड़कियां वहां बातें, ऐसा ही क्यों? ये सारे मैं दोस्तों इस वीडियो को हम जानेंगे तथ्यों के आधार पर कि ज़्यादा बातूनी कौन है, महिला या पुरुष। तो दोस्तों, वैज्ञानिक नज़रिए से देखा जाए तो महिलाओं का दिमाग पुरुषों के दिमाग की तुलना में छोटा होता है, लेकिन महिलाएं एक दिन में बीस हजार शब्दों का और पुरुष केवल सात हजार शब्दों का ही प्रयोग करता है। क्या आपको ये मालूम है? दोस्तों, ये तो हो गया वैज्ञानिक नज़रिया, और अब मैं आपको अपने नज़रिए से समझाने की कोशिश करता हूँ तथ्यों के आधार पर। और हाँ दोस्तों, अगर आप वीडियो देखते हो तो प्लीज़ लाइक कर दिया करो। दोस्तों, आपको यह ज्ञान तो होगा ही, हम जब भी सुबह उठते हैं तो हमारा शरीर सौ प्रतिशत ऊर्जा लेकर उठता है और हम तरोताज़ा दिखते हैं और हम अपने अपने कार्यों में व्यस्त रहते हैं। ज्यों ज्यों हमारा शरीर कार्य करता रहता है, त्यों त्यों हमारा शरीर की ऊर्जा समाप्त होती रहती है, वो चाहे महिला हो, पुरुष हो, जानवर हो इत्यादि। और शाम होते होते आपकी शारीरिक ऊर्जा लगभग समाप्त हो जाती है। आप घर आते हैं, खाना खाकर समय सो जाते हैं। समझने की बात यह है कि दोस्तों, आप अपनी शारीरिक ऊर्जा का कितना प्रतिशत भाग कहाँ और किस प्रकार से खर्च करते हैं, पढ़ाई पर या बिजनेस पर या घर के काम करके या गेम खेलकर या टीवी देखकर इत्यादि। कोशिश करना दोस्तों समझने की, यही है सार रहस्य, और मैं आपको साबित करूंगा इस वीडियो में आगे। चलो दोस्तों, हम सौ वर्ष या डेढ़ सौ वर्ष पीछे चलते हैं, जब विज्ञान ने इतनी उन्नति नहीं की थी, जब पुरुष लोग जीवित रहने के लिए लकड़ियां काटने या शिकार करने जंगल जाया करते थे और वहीं महिलाएं घर में रहकर जैसे बच्चों का पालन पोषण या घर के छोटे मोटे काम, कपड़े धोना या इत्यादि किया करती थी। लेकिन ये सारे कार्य करने के बाद भी महिलाएं अपनी शारीरिक ऊर्जा का काफ़ी भाग बचा लेती थी पुरुषों की तुलना में, और वही ऊर्जा को समाप्त करने के लिए महिलाएं एक दूसरे के साथ बातें करती थी या समूह में बातें करती थी, आप कह सकते हैं। और वहीं पुरुष जब थका हारा अपनी शारीरिक ऊर्जा पूरी समाप्त करने के बाद जंगलों से यहाँ से वहाँ से कार्य करके घर की तरफ आता था और वह महिलाओं को बातें करता हुआ देखता था, तो वह खुद अपने आप से कहता था, ये महिला इतना बातें क्यों करती है। दूसरे शब्दों में दोस्तों हम कह सकते हैं कि यदि महिला व्यस्त नहीं है तो वह अपनी शारीरिक ऊर्जा को समाप्त करने के लिए बातें करती है। दोस्तों, ये बातें तो हो गई सौ साल पहले की, चलो हम आज की बात करते हैं। इस वैज्ञानिक दौर में आपको बातों में लड़कियां मिलेगी, जरूर मिलेगी, लेकिन बहुत कम मात्रा में। इसका कारण है कि आजकल लड़कियां पढ़ाई में, खेलकूद में, घर से बाहर निकलकर अन्य पद्धतियों में हिस्सों में भाग लेती हैं।
और TikTok, Instagram, social media, Twitter, वहाँ पर लड़कियाँ पूर्ण रूप से व्यस्त हैं। या हम दोस्तों कह सकते हैं कि वह अपनी शारीरिक ऊर्जा का पूरा भाग इन कार्यों को करने में लगा रही है, तो आपको ज़्यादा मात्रा में वो लड़कियां नहीं मिलेगी जो बातें करती है। और आज के समय में पैंसठ प्रतिशत से लेकर अस्सी प्रतिशत लड़कियां बातूनी नहीं है। केवल वही महिलाएं बातूनी ज़्यादा मानी जाती है जो गृह कार्य में व्यस्त है, और वह भी उनकी मात्रा ज़्यादा नहीं, बहुत कम। दोस्तों ये बातें तो हो गई महिलाओं की, चलो अब बात करते हैं हम पुरुषों की। दोस्तों मैं दावा करता हूं कि पुरुष ज़्यादा बातूनी होते हैं महिलाओं से। आपको भरोसा नहीं है? ये देखिए हमारे number one have a leader, sales industry, telecaller, driver, security guard, official meetings, friends group. जी हाँ दोस्तों, ये महिलाओं से कम से कम चार गुना ज़्यादा बातें करते हैं। दोस्तों यदि किसी महिला को अपने क्षेत्र के कुछ घरों के रहस्यों का ज्ञान है तो वहीं पुरुष को उसी क्षेत्र के सत्तर प्रतिशत घरों के रहस्यों का ज्ञान होगा। ये सच है। दोस्तों मेरी बातों को गलत मत समझना, मैं उसी शारीरिक ऊर्जा की बात कर रहा हूँ जो लोग व्यस्त नहीं हैं वो अपनी ऊर्जा इन कार्यों में लगाते हैं, और वहीं व्यस्त व्यक्ति और महिलाएं वही शारीरिक ऊर्जा अपने कार्य की बातें करने में लगाते हैं। तो मेरे भाई और बहनों, आशा करता हूँ कि आपको शारीरिक ऊर्जा का महत्व थोड़ा सा तो समझ में आ गया होगा और इसका क्या संबंध है महिलाओं के बातें करने से या पुरुष समूह के बातें करने से। तो दोस्तों यदि आप अगली बार किसी महिला को दूसरी महिला के साथ बात करते हुए या किसी पुरुष समूह को आपस में बात करते हुए देखें तो अपनी एक राय मत बनाना। कोशिश करना दोस्तों समझने की वे लोग तो बस अपनी पूरे दिन की ऊर्जा समाप्त करने में व्यस्त हैं ताकि वो रात को अच्छी तरह नींद ले सकें। दोस्तों मैंने अपने शरीर की पाँच दिन की ऊर्जा इस वीडियो को बनाने में लगाई है। अगर आपको इस वीडियो में कुछ प्रतिशत सच्चाई लगती है तो मेरे प्यारे भाइयों और मेरी प्यारी बहनों, और हाँ, महिलाएं बातूनी नहीं होती, पुरुष बातूनी होते हैं। जनहित में जारी। बाय, नमस्ते।